केजवीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा जैसे राष्ट्र विरोधी लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिंदगी का मिशन है अब ये एक एक भारते का मिशन बन गय आया है देश के लिए मेरी जान भी हाजी रहा मैं पहले इंकम टेक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोड़ो रुपए कमा लेता हूं उस नौकरी को लात मारके कई वर्षयों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में याने काम किया है आप यह सीविय बुलाया है थोड़ी देर में घर से निकलूंगा पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छुपाना क्या यह लोग बहुत ताकतवर हैं किसी को भी जेल भीज सकते हैं किसी को भी चाहे किस गिरफ्तार करेंगे केजरीवाल को गिरफ्तार करेंगे शायद बीजेपी ने सीविय को आदेश भी दे दिया है कि केजरीवाल को गिरफ्तार करना है अब बीजेपी ने अगर आदेश दिया है तो सीविय की क्या मजाल है फिर तो सीविय गिरफ्तार करेगी इन्हें बहुत एहंकार हो गया है, सत्ता का हंकार, पावर का नशार, किसी को कुछ नहीं समझते, जिसको मर्जी धमकी देते रहते हैं, जजों को, मीडिया वालों को, पत्रकारों को, निताओं को, व्यपारियों को, द्योगपतियों को, सब को धमकी देते फिरते हैं, हमारी बात मानो, नितो जेल में डाल देंगे, सब को जेल की धमकी देते हैं, मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ, अपनी भारत मां से बे इंतहा महबत करता हूँ, जान दे सकता हूँ अपने मुल्क के लिए, मैं दस साल पहले राजनीती में आया, पहले सोचता था, मेरा मुल्क इतना दुजगार क्यों है, क्यों, क्यों, अब पता चला कि ऐसा क्यों है, क्योंकि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं है, हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी है, हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की धमकी देते रहते हैं, इसको जेल में भेज देंगे इसको नहीं छोड़ेंगे उसको नहीं छोड़ेंगे यो लोग धंकी दे रहे हैं कि केज़रीवाल को जेल में भीज देंगे भीज दो जरूर भेजो इससे क्या होगा देश की समस्याइंस दूर हो जाएंगी केज़िवाल को जेल में भेजने से सबको रोजगार मिल जाएगा सबको शिक्षा मिल जाएगी नहीं ना हाँ आपके एहंकार की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ साल में मैंने दिल्ली के सारे स्कूल ठीक कर दी है तीस साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवानी थी तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल मिला आपको टेंट में एक नकली क्लास बना के फोटो खिचवाने पड़ी आठ साल में दिल्ली में धिरों मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया 15 साल में मध्यपरदेश में आप से क्यों नहीं हुआ आठ साल में मैंने दिल्ली में पावर कट खतम कर दिये 24 घंटे बिजली कर दिये बिजली मुफ्त कर दिये 30 साल में आप से गुजरात में क्यों नहीं हुआ क्यूं क्यूंकि आपको करना ही नहीं है आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है आपकी बला से तो देश जाए भ रिष्टाचार और अपनी पैसे और सक्ता की हवस की वज़े से अब भारत रुकेगा नहीं है दिल्ली के बाद पूरा देश खड़ा हो गया है एक एक भारत खड़ा हो गया है अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरोध कोई लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिंदगी का मिशन है अब यह एक एक भारते का मिशन बन गया है देश के लिए मेरी जान भी हाजिर है मैं शुगर का मरीज हूं एक एक दिन में पचास पचास यूनिट से ज्यादा इंसुलिन लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने दस दिन का और एक बार पंद्रा दिन का अंच्छन किया था उस वक्त सभी डॉक्टरों ने कहा कि इतनी शुगर वाला मरीज भूखा र जा रही है मैं पहले इंकम टेक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोड़ो रुपए कमा लेता हूं उस नौकरी को लात मार के कई वर्शों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम राजनीती में भी नहीं आए थे दू दुग्यां ही मेरा घर होती थी प्रधान मंत्री जी अगर केजरीवाल भ्रष्ट है तो दुनिया का कोई आदमी मांदार नहीं है केजरीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार सी बिया एडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओंगा जैहन्द